तो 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 आईटीएएवकी फ़र्टवाइक के कॉटटर वण के नम्बर आच चुके है तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको आईटीएवकी फ़र्ट बैंक के नाइश्वर ना इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं चली शुरू करत करेंगे तो पिछले कोड़र के कंपेरिस्जन में चार परसेंटेक्स से नेट प्रोफिट का नंबर में काम उठा हुआ नजर आया है और यह आया है करेंगे तो इतना जाद है यहाँ पे जो डिपोजिट का कॉस्ट यहाँ जो का बैंक का बढ़ा है तो उसी की वज़े से हमें यहाँ पे कंपनी का नंबर काम उठा हुआ नजर आया है तो इतना प्रोफिटिव बढ़ने के बाद में भी अगर कमनी की प्रोफिटिव लिडिया में 61% से बढ़ती हुआ नजर आये तो डेफिनेटली मार्केट इसे काफी जादा पॉजिटिव बढ़ा है और इसका रिजन क्या है तो कि अच्छे से यहाँ पे लोन बुक हमें यह बैंक बढ़ता हुआ नजर आया है और काफी गौटर में यहाँ बैंक से लोन देता हुआ नजर आ रहा है और इसलिए हमें पर इतने अच्छी profitability year on year business पे इतना प्रोइजनिंग करने के बाद भी हमें आपे grow TV नजर आ रही है अगर हम gross NPA के नंबर के अगर हम बात करेंगे पिछले कौटर में यह नंबर 2.51 परसेंटेज के लगबग था और अभी यह नंबर 2.17 परसेंटेज के लगबग आया है और अगर हम Net NPA के नंबर के अगर हम बात करेंगे यानि कि जो प्रोइजनिंग के बाद का जो नंबर होता है वो भी हमें 0.7 परसेंटेज के लगबग उटा हुआ नजर आया है जो कि यह नंबर पिछले कौटर में 0.86 परसेंटेज के लगबग था तो यहाँ पर IDFC First Bank जब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर सबसे पहली बार एक Lowest Net NPA का नंबर इनका भी हमें आप आता हुआ नजर आया है तो देखा जाए तो Asset Quality के वाइस अगर हम बात करेंगे नंबर काफी अच्छे है लेकिन जो भी मेरे खाल से जो बैंक के नंबर्स हमें आपर आते हुए नजर आया है तो मुझे लगता है कि एक बार के लिए Short term में यह शारी चीजा हमें आपर प्राइक दी नजर आती है मुझे लगता है कि यहाँ पर जो quarterly basis पर 4% का फॉल में आपर profitability में देखने को मिला है वो कहीने कि market थोड़ा सा negative वे में ले सकता और हमें यहाँ पर 3-4% का हमें यह शारी चाल में यह stock के लिए देखने को मिल सकता है लेकिन देखें मेरे खाल से मुझे लगता है कि market को यह मुझे बता रहेगा कि शार्ट में आपर बैंक की जो numbers है यहाँ यह quarterly basis की जो growth है वो हमें आपर negative वी देखने को मिलेगी तो कि बहुत सारे बैंक के अगर हम बात करेंगे तो उनकी नमें negative growth देखने को मिले है चुकि सारे बैंक में हमें आपर जो deposit की cost है वो हमें बढ़ती हुए नजार रही है तो वो आपने mind में रखना चाहिए लेकिन देखें मुझे लगता है कि शॉट्टर में आपर कोई extraordinary returns अभी हमें यहाँ आपर IDFC first bank में आत company ट्रेड हो दिए तो उसके इसाब से अगर आप देखोगे 18 earnings का P ratio में आपर यह company का उठावा नजर आता है तो देखें अभी यहाँ लगाधार consistent अगर यह bank में आपर profit report करता हुए नजर आएगा तो देखें एक bank की अच्छी बात में यह नजर रही है कि अच्छा का प्रो provisioning के number को जाके देखोगे तो hardly वहाँ पर बहुत कम provisioning के number हो जए total loan book के comparison में अगर आप देखोगे 1% का भी उनका provision का number नहीं होता है इसलिए वहाँ पर आपने थोड़ा questions जेना चाहिए तो अगर economy में जैसी situation change होगी तो वहाँ पर सीधा वह bank हमें lost report करते हुए नजर आएग यहाँ पर देखा जाए अगर long term point वी से देखा जाए तो मेरे खाल से यह bank आपने पकड़ के रखना चीए short term point वी से मुझे लगता है कि यह result देखने के बात में market में यहाँ पर कासी ज़्यादा bullish नहीं जी एक stock से related आएगी मुझे लगता है market एक normal reaction करेगा और मुझे लगत है कि negative side यहाँ पर हो सकता है कि ठोड़ा reaction हमें देखने को मिल सकता है लेकिन मुझे लगता है कि यह इतना कोई negative reaction होगा यहने कि 45% से ज़्यादा का fall मुझे लगता है यहाँ पर short term में हमें result को देखके हमें होता हो नजर आएगा तो इस point वी से आपने यहाँ पर देखना च हुआ है